नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। दोस्तों तारीख है 13 जून 2021 और यहाँ पे 14 जून 2021 यानी सोमवार मंडे के लिए दोस्तों NIFTY के फार्मा, मेटल और आईटी स्टॉक के एनालिसिस लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। सबसे पहले हम लोग मेटल इंडेक्स को देखेंगे, उसके बाद उसमें शामिल स्टॉक्स को भी देखेंगे। मेटल इंडेक्स की सबसे पहले बात कर ले तो आप देखें यहाँ मेटल के लगभग लगभग एक आध स्टॉक को छोड़े तो सब स्टॉक पॉजिटिव में बंद हुआ था फ्राइडे को। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है कि आप मेटल इंडेक्स में भी अगर आप देखते हैं तो एक तेज ब्रेकआउट हुआ है। आप यहाँ पे देखिए तो एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस इसने ब्रेकआउट किया था मेटल इंडेक्स ने, जिसके वजह से आपको मैक्सिमम मेटल स्टॉक्स में मूवमेंट मिला अपसाइड में। लेकिन अभी एक रेजिस्टेंस भी ले रहा है, यानी कि अब जो इसका रेजिस्टेंस जोन है वो 5400 के आसपास का आता है। अगर आप इसको ध्यान से देखें तो उसी के आसपास किसकी क्लोजिंग भी है। हम, मैं चाहूँगा कि आप इस जगह पे अगर ये मेटल इंडेक्स 5425 को अगर ये मंडे के दिन ब्रेक करता है तो लगभग मेटल स्टॉक्स में आपको ये रैली जो है कंटिन्यू होता हुआ नजर आएगा। मेटल इंडेक्स में कब? जब ये 5425 को ऊपर ब्रेकआउट करेगा तब। तो आप मेटल इंडेक्स पे नज़र रखें। अगर ये इस ट्रेंड लाइन के नीचे दोबारा निकल जाता है, वापस से गिर जाता है, इस ट्रेंड लाइन के नीचे ही आ जाता है, और वो ट्रेंड लाइन के नीचे आने का मतलब है कहीं ना कहीं वो 5350 के नीचे अगर आने की कोशिश करता है तो आपको मेटल इंडेक्स के स्टॉक्स में आपको गिरावट देखने को मिलेगा। तो इंडेक्स पे नज़र रखिए, उसके हिसाब से आप स्टॉक्स में मूवमेंट देखेंगे। एपीएल अपोलो के साथ बात करें तो मेरा जो टारगेट था 1450 वाला, वो टारगेट तो आपको मिल ही गया होगा। उम्मीद है आपने धैर्य रखा होगा, प्रॉफिट बनाया होगा। यहाँ पे लगभग लगभग मैं बार बार बोलता था कि भाई 1300 के ऊपर जाएगा, 1400 1450 के टारगेट आपको मिलेंगे, और वो बिल्कुल आपको 1450 तक के टारगेट हाई तो 1480 तक का लगाया है। लेकिन अब मैं चाहूँगा कि यहाँ पर आप प्रॉफिट बुक कर लें। यहाँ पर अगर आपने पोजीशन बनाया था नीचे 1300 पर तो आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए और निकल जाइए एक बार यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एक रिजेक्शन का सामना करना पड़ सकता है। दोबारा जब जाएगा ना 1450 के ऊपर तब पोजीशन बनेगा। फिलहाल अभी प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। कोल इंडिया सेफ ट्रेडर के लिए भी जोन बन गया, 160 के ऊपर मैं बाय बुक जोन बता रहा था। रिस्की ट्रेडर के लिए 150 के पास ही बता रहा था, वन, जी 150 के पास में बता रहा था, 145 के पास भी बता रहा था, 135, ये सारे जोन हमारे काम के आगे।
अब कोल इंडिया में जो वो ऑलरेडी मैंने वीडियो, डिटेल वीडियो बना के मैंने दिया था, उम्मीद है वो वीडियो आप फॉलो कर रहे हो तो आपने उसके हिसाब से ही काम किया होगा। हर एक वो लेवल जो कोल इंडिया कर सकता है वो लेवल मैंने बता दिए थे बहुत पहले कि कोल इंडिया कितना ऊपर जाएगा, इस तरह से एक वीडियो डाला था और उस पर मैंने अपना व्यू बताया था। अभी कोल इंडिया और भी ऊपर जाने के चांस है, नेक्स्ट टारगेट 170 तक का नज़र में आएगा कोल इंडिया, तो बने रह सकते हैं हम लोग कोल इंडिया में। हिंडाल्को ब्रेकआउट का वेट चल रहा है हिंडाल्को में, देखिए ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है, वो ब्रेकआउट दे नहीं पा रहा है। ब्रेकआउट देगा हिंडाल्को ऊपर की साइड में तीन सौ पंचानवे छियानवे ब्रेक करेगा तो इंट्राडे में 405 तक के टारगेट आपको दिखाएगा, और अगर ये 405 के ऊपर क्लोज करता है तो 420 का फिर पोजिशनली टारगेट हिंडाल्को आपको नजर आता हुआ दिखाई देगा। हिंद कॉपर की बात करें यानी हिंदुस्तान कॉपर, तो देखिए हिंदुस्तान कॉपर में भी सेम कंडीशन हो रहा है। एक स्विंग बना के हिंदुस्तान कॉपर मूव करने की कोशिश कर रहा है, एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है नीचे, दो, दो बार ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है और यहाँ से मूव करने की कोशिश कर रहा है। 172, 173 अगर इसके ऊपर हिंदुस्तान कॉपर निकलता है तो 180 तक के टारगेट आपको दिखाई देगा। हिंद जिंक यानी हिंदुस्तान जिंक, इसके टारगेट 340 और 50 वाले डन हो गए, 325 के ऊपर बाय दिया था, वो सारे टारगेट इसके डन हो गए। अब हमें इस जगह पे क्या करना है, अभी फ़िलहाल कुछ नहीं करना है, अभी हम वेट करेंगे जब ये 355 के ऊपर क्लोजिंग करेगा then नया टारगेट 365 का बनेगा। जे एस डब्ल्यू स्टील, इसमें भी देखिए तीन साढ़े तीन परसेंट का मूवमेंट बना है, बहुत ही शानदार, और लेकिन ब्रेकआउट नहीं हो पाया। मूवमेंट बना है, ब्रेकआउट नहीं हो पाया, साढ़े तीन परसेंट का मूवमेंट बना है। अभी भी हिंद जे एस डब्ल्यू स्टील क्या है, एक जोन में फंसा हुआ है, तो मेरे ख्याल से मूवमेंट आना चाहिए। हिंद जे एस डब्ल्यू स्टील अगर अप साइड में ब्रेक कर दे 736, 37, 38 ये सब अगर ब्रेक करता है तो 750 तक के टारगेट आपको दिखाएगा। जिंदल स्टील के साथ आगे बढ़े और जिंदल स्टील क्या बता रहा है कि भाई हम ब्रेकआउट हो चुके हैं, हमने ब्रेकआउट कर दिया है। जिंदल स्टील साफ साफ ये बता रहा है। जिंदल स्टील बता रहा है कि हम 422, 23, 24 के ऊपर अगर निकलेंगे तो 430 से लेके 35 तक का टारगेट आपको चार्ट पे आता हुआ जिंदल स्टील में दिखाई देगा। जिंदल स्टील के बाद मोइल के साथ आगे बढ़े, one nine two two hundred का था, अब रेजिस्टेंस 200 वाला तो डन हुआ था, लेकिन 200 का वो रेजिस्टेंस भी ले रहा है। <coughs> सॉरी, तो इसके ऊपर ही जब तक ये नहीं निकले हम पोजीशन नहीं बनाएंगे। 200 के ऊपर निकलेगा 205 से 10 तक का टारगेट आपको मोइल में आता हुआ नजर आएगा। मिधानी मिश्र धातु निगम लिमिटेड बेहतरीन स्टॉक्स है, स्टॉक्स में कोई भी खराबी नहीं है, पीएसयू स्टॉक है ज़बरदस्त। 210 के ऊपर निकलने के बाद इसके नेक्स्ट टारगेट 220 के बनेंगे। मैंने आपको 190 के आसपास भी बोला था कि भाई यहाँ पर आप बाय कर लो, छोटा रिस्क बन रहा है और वहाँ से 200 के टारगेट मिलेंगे, वो बन गए। 210 के ऊपर जाएगा तो 220 तक के टारगेट दोबारा नजर आएगा। एनएमडीसी, चलिए एनएमडीसी का चार्ट हम लोग देखेंगे।
एनएमडीसी में क्या करना चाहिए? एनएमडीसी में अभी दोस्तों 170 का स्टॉप लॉस लगा के आपको होल्ड करना है। नया पोजीशन ऐड अगर करना होगा तो 195 के ऊपर ऐड करेंगे 200 210 के टारगेट के लिए। नेशनल एल्युमिनियम यानी नालको की बात करें तो यहाँ पे देखिए स्टॉप लॉस लगाइए 70 68 से 69 का एक सपोर्ट है, वो ब्रेक जैसे नीचे करेगा 65 तक गिर सकता है ये स्टॉक। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ऊपर जाने के लिए 75 को ब्रेक करना होगा, देन आपको 80 तक का टारगेट नजर आएगा। रत्ना मंडी मेटल्स 2000 वाला टारगेट हो चुका है कंप्लीट, वापस से 2050 को ब्रेक करेगा तो 2100 तक का टारगेट दिखाएगा। SAIL, steel authority of India movement है, ब्रेकआउट है, जैसे जेएसडब्ल्यू स्टील ने ब्रेकआउट किया था, जिंदल स्टील ने, वैसे steel authority of India SAIL ने भी ब्रेकआउट किया है अपसाइड में। नेक्स्ट टारगेट 140 का बनेगा, इंट्राडे में वेट करेंगे, 136 को ब्रेक करेगा, 140 के टारगेट आपको नजर आएगा। टाटा स्टील, इसने भी 4% का मूवमेंट दिया था और ब्रेकआउट अपसाइड में टाटा स्टील में भी देखने को मिले हैं। आज जैसा कि आप चार्ट पे भी देख रहे हैं <coughs> बॉक्स ब्रेक नहीं कर पा रहा था और बॉक्स को इसने ब्रेक किया है और अपसाइड में जाके क्लोज भी किया है, तो ये एक पॉजिटिव साइन है टाटा स्टील का। ऊपर अगर ग्यारह सौ पैंसठ ब्रेक करे तो ग्यारह सौ अस्सी से लेके बारह सौ तक के टारगेट आपको नजर आ जाएगा। वेलस्पन कॉर्प थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात ऐसे नहीं है वेलस्पन कॉर्प में। इसको और नीचे आने देंगे, फिर क्वांटिटी पे ध्यान देंगे। 160 के ऊपर निकलेगा 165 के टारगेट बनेंगे, लेकिन जब 160 के ऊपर निकलेगा तब, अभी नहीं लेंगे, अभी थोड़ा सा अवॉइड करके चलेंगे वेलस्पन कॉर्प को। तो दोस्तों ये था NIFTY के मेटल स्टॉक्स पे मेरा अपना व्यू। अब ज़रा आईटी स्टॉक्स को लगाएंगे और देखेंगे कि कौन सा स्टॉक किस लेवल पे खड़ा है। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मोबाइल एप्लीकेशन पे भी आपको कॉल मिलते हैं, RK TRADING MOBILE APP को आप गूगल प्ले से डाउनलोड करें, देन आप एलिजिबल हो जाएंगे लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए। अगर मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो आईटी इंडेक्स की बात करें तो आईटी ने ब्रेकआउट दिया था पिछले बार, मैंने पिछले थर्सडे वाले वीडियो में बताया था, क्योंकि फ्राइडे को ट्रेड करना था तो थर्सडे में साफ-साफ बताया था और कंटिन्यू मैं आप लोगों को बता भी रहा हूँ कि ये बार-बार ब्रेकआउट देता हुआ चला जा रहा है, थोड़ा होल्ड करता है फिर ब्रेकआउट करता है, होल्ड करता है, ब्रेकआउट करता है। अभी देखिए ऊपर की साइड में ये दो हज़ार, अ, माने अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पचास का एक रेजिस्टेंस है, उसको ये रेजिस्टेंस कर रहा है, फेस, फेस कर रहा है। अगर दोबारा से वो ब्रेक कर दे अप साइड में तो ये उनतीस हज़ार की तरफ में जाएगा, जिसके वजह से आपको यहाँ और बड़े प्रॉफिट बन सकते हैं आईटी स्टॉक्स में। हालांकि ये अगर अट्ठाईस हज़ार के नीचे गिर जाता है तो थोड़ा सा कमज़ोर हो जाएगा, फिर आईटी स्टॉक्स में प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो जाएगा NIFTY आईटी में। अगर इसको ध्यान में रखें और सबसे पहले हम लोग किस स्टॉक को देखेंगे तो बिरला सॉफ्ट को देखेंगे। तो बिरला सॉफ्ट 400 का स्टॉक बन गया, देखते देखते बच्चा कब बड़ा हो गया पता भी नहीं चला, शानदार तरीके से। तो बिरला सॉफ्ट में हम लोग सेवेंटी थ्री रुपीज़ से टिके हुए हैं और अभी तक ये चल रहा है। 420 के ऊपर जब ये निकलेगा दोबारा तो 450 तक के नेक्स्ट टारगेट देगा अप साइड में। 360 का एक स्टॉप लॉस लगा के होल्ड कर सकते हैं बिरला सॉफ्ट में। इसके अलावा अगर बिरला सॉफ्ट के बाद अगर हम लोग चलें दोबारा बाकी IT stocks में, तो उसका नाम है एच सी एल टेक। देखिए थाउजेंड के लेवल को बहुत ही अच्छे तरीके से वो रिस्पेक्ट कर रहा है, थाउजेंड का लेवल वो उसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है अभी, तो फिर 980 पर ही वो बेचारा गड़बड़ है। तो 990 को ब्रेक करेगा, 1020 तक के टारगेट आपको एच सी एल टेक मिलेंगे। इन्फोसिस शानदार ब्रेकआउट आया, यहाँ पे आप देखिए मैंने फ्राइडे को दिया भी था इस स्टॉक्स को, देख रहे हैं आपने इंट्राडे कॉल में भी दिया हुआ था, ज़बरदस्त ब्रेकआउट आया और शानदार प्रॉफिट आपको यहाँ पे बना हुआ है इन्फोसिस में। 1460 का नेक्स्ट टारगेट है, 1450 को ब्रेक करेगा, 1460 का टारगेट इन्फोसिस में मिलेगा। टाटा इलेक्सी ज़रूर प्रॉफिट बनेगा, फिर से प्रॉफिट बनेगा टाटा इलेक्सी में। अप साइड में नज़र रखिए, 3850 को ब्रेक करेगा, चार तीन हज़ार नौ सौ और तीन हज़ार नौ सौ पचास के टारगेट आराम से मिल जाएंगे। नीचे अगर ये ब्रेक करता है 3750 को तो सेल करके ये डायरेक्ट 3700 पे आने की कोशिश करेगा टाटा इलेक्सी। माइंडट्री 2500 का टारगेट हो गया डन, हाई लगाया था चौबीस सौ पंचानवे यानी 2500 का शॉर्ट टर्म कॉल दिया था, टारगेट हो गया डन। अब ये 2500 के ऊपर निकलेगा, देन हम नया पोजीशन क्रिएट करेंगे दोस्तों 2550 से 2600 के लिए। विप्रो शानदार मूवमेंट ये भी दिखा रहा है, लेकिन बिल्कुल अभी सस्टेन कर रहा है एक जगह पे 560 का रजिस्टेंस ले रहा है। 560 के ऊपर निकलेगा, 565 से 70 तक के टारगेट आपको मिलेंगे। आगे बढ़ूंगा टेक महिंद्रा, देखिए थाउजेंड के ऊपर जब से मैंने लेवल दिया है वो तब से भागा जा रहा है, थाउजेंड के ऊपर बाय दिया है और थाउजेंड एट्टी हो गया। अब हमारे लिए नया पोजीशन बनेगा ग्यारह सौ के ऊपर। अगर अब ये थाउजेंड नाइन्टी, क्योंकि यहीं से रिजेक्ट हो जाता है, थाउजेंड नाइन्टी भी ऊपर क्लोज करेगा ना तो ग्यारह सौ पचास तक का थोड़ा सा स्विंग Trading में कॉल बन जाएगा। टी सी एस बत्तीस सौ के ऊपर तैंतीस सौ का टारगेट था तो तैंतीस सौ का टारगेट हो गया डन। अब ये वापस जब तैंतीस सौ के ऊपर निकलेगा तो चौंतीस सौ का टारगेट देगा। कोफोर्ज सारे टारगेट, इसके तो जो टारगेट बोलता हूँ वही टारगेट डन हो जाता है। चार हज़ार का टारगेट था, चार हज़ार भी डन हो गया। अब चार हज़ार के ऊपर क्लोज करेगा तो चार हज़ार एक सौ का टारगेट बनेगा। नौकरी इन्फो एज अप साइड में जाने के लिए चार हज़ार सात सौ पचास के ऊपर अगर मंडे को निकलता है पोजीशन बनाएंगे अड़तालीस सौ के टारगेट के लिए। एल टी आई शानदार, देखिए चार हज़ार के ऊपर मैंने बाय दिया था, चार हज़ार के ऊपर निकलेगा इकतालीस सौ और बयालीस सौ का टारगेट एल टी आई में मिलेगा। अगर आप मेरे व्यूवर हैं और NIFTY pharma I T metal stocks को फॉलो करते हैं, इस एनालिसिस को फॉलो करते हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि मैंने बोला था कि नहीं कि चार हज़ार के ऊपर निकलेगा तभी पोजीशन बनाएंगे। चार हज़ार के ऊपर निकलेगा इकतालीस सौ बयालीस सौ का टारगेट देगा। एग्जैक्ट मैंने यही बात बोला था और इसने बयालीस सौ का ही हाई लगाया है, बयालीस सौ आठ रुपये का, है ना, बिल्कुल बयालीस सौ आठ रुपये का हाई लगा है। कल अगर ये बयालीस सौ दस बीस ये सब ब्रेक करे तो आपको ये तैंतालीस सौ तक जाते हुए नज़र आएगा।
L T I Mphasis 2050 का टारगेट भी डन हो गया, लेकिन क्लोज नहीं कर पाया, ये प्रॉब्लम है। 2050 के ऊपर निकलने के बाद 2100 का टारगेट, नीचे अगर ये 1960 ब्रेक करता है सेल करेंगे नीचे 1930 के लिए। जस्ट डायल मूवमेंट अभी स्टार्ट किया नहीं, हालांकि नीचे से यहाँ 700 से 38 से हो गया 1000 हो गया। अब हमारे लिए रेजिस्टेंस यही है 1025, 1025 को भी ब्रेक करेगा तो 1050 से 75 तक का टारगेट जस्ट डायल भी आपको दिखाएगा। तो दोस्तों ये था NIFTY के फार्मा के मेटल के बाद IT stocks, इसके अलावा फार्मा स्टॉक्स की भी एनालिसिस करेंगे। लेकिन एक स्टॉक याद आ गया दोस्तों जो मेटल स्टॉक्स में मैं कवर नहीं कर पाया, उसका नाम है वेदांता, VEDL। तो उसको मैं यहाँ पे कवर कर लेता हूँ वेदांता को। और वेदांता देखिए 280 का एक रेजिस्टेंस ले रहा है, 280 82 का, वो ब्रेक करेगा तो 300 का नेक्स्ट टारगेट वेदांता भी बनेगा। तो ये एक मेटल स्टॉक छूट गया था दोस्तों। अब चले हम फार्मा स्टॉक्स की तरफ। फार्मा में सबसे पहले हम NIFTY के फार्मा इंडेक्स को देखेंगे कि इंडेक्स क्या कर रहा है। इंडेक्स कह रहा है भाई हम ब्रेकआउट दे चुके हैं और सस्टेन भी कर रहे हैं, पॉजिटिव में है। 14,500 के ऊपर हम दोबारा अगर निकलते हैं, 530 के ऊपर भी निकलते हैं, 14,530, तो फार्मा में और भी ब्रेकआउट देखने को आपको मिलेंगे फार्मा स्टॉक्स में। अगर ये 14,400 के नीचे आ जाता है फार्मा स्टॉक थोड़ा सा, तो फिर ये प्रॉफिट बुकिंग आएगा, जिसके वजह से हम लोग तैयार रहेंगे। अजंता फार्मा जब तक ये 2050 के ऊपर नहीं जाए पोजीशन नहीं बनाएंगे। 2050 के ऊपर जाएगा तो आपको ये 2100 तक के टारगेट मिलेंगे। एल्कम ब्रेकआउट कर रहा है, 3300 के ऊपर निकलने के लिए फिर से तैयार हो चुका है एल्कम। 3300 के ऊपर, सॉरी, 3200 के ऊपर निकलेगा तो 3250 से 3300 का टारगेट देगा। औरबिंदो फार्मा की बात कर लेते, एक ही दिन में औरबिंदो फार्मा में 4.5% की रैली आई, बॉक्स तोड़ा 980, और ये मैंने दिया था स्टॉक अपने थ्री इंट्राडे कॉल में। औरबिंदो फार्मा 1020 का टारगेट की तरफ बढ़ रहा है और लगभग बढ़, बढ़ ही चुका है, 1016 का हाई इसने लगाया हुआ। तो एक ही दिन में 4.5% का मूवमेंट आपको बन गया, बॉक्स तोड़ा, बॉक्स से निकल के चला गया। अब 1020 के ऊपर निकलेगा तो 1040 के टारगेट बनेंगे। बायोकॉन भी शानदार प्रॉफिट चल रहा है, 420 का टारगेट हो चुका है डन, मेरा शॉर्ट टर्म टारगेट हो गया डन। 420 25 के ऊपर आप क्लोज करना स्टार्ट करें तो 440 तक के टारगेट मिलेंगे। कैडला हेल्थ केयर, इसने भी ब्रेकआउट दिया ऊपर, चूंकि फार्मा इंडेक्स में ब्रेकआउट आया, यहाँ से भी मामला चल रहा है। 670 के ऊपर निकलेगा, 680 से 90 का इंट्राडे टारगेट बन सकता है। नीचे अगर 660 ब्रेक करता है सेल करेंगे 650 का इंट्राडे टारगेट के लिए। सिप्ला 980 के ऊपर निकलेगा तो 1000 के टारगेट। नीचे ब्रेक करता है 965 को सेल करके 950 तक का इंट्राडे टारगेट लिया जा सकता है। डिवीज लैब अब जब तक 4400 का टारगेट हो गया डन, 4200 के ऊपर दिया था सारा काम हो गया, 4400 के ऊपर निकलेगा तो 4500 का टारगेट। डॉक्टर रेड्डी ने मूवमेंट स्टार्ट कर दिया, इसके बारे में मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है और मैं बार बार अपने फार्मा IT stocks में इसी सीरीज में मैं बताता रहता हूँ कि भाई 5400 के ऊपर ही पोजीशन बनाएंगे, 5400 के ऊपर ही बनाएगा। देखिए 5400 के ऊपर निकला, सीधे 5500 पहुँच गया, अभी बने रहेंगे, इसमें ब्रेकआउट आया हुआ है। लुपिन होल्ड कर रहा है बहुत ही क्रूशियल जोन पे। लुपिन अगर 1220 को नीचे ब्रेक करता है सेल करेंगे, टारगेट 1200 का इंट्राडे होगा। ऊपर अगर ये 1240 ब्रेक करता है बाय करके 1260 तक जा सकता है लुपिन।
सन फार्मा ऊपर के साइड में अगर ब्रेकआउट देता है सन फार्मा तो ज़रूर दोस्तों हम लोग नज़र रखेंगे सन फार्मा में, क्योंकि आप देखिए ये भी एक बॉक्स में छः सौ छियासी, सतासी, अट्ठासी ये सब ब्रेक करेगा, सात सौ तक के टारगेट आपको सन फार्मा दिखा सकता है। टोरेंट फार्मा उनतीस का हो गया टारगेट कंप्लीट, यही टारगेट हमारा नेक्स्ट टारगेट था और वो टारगेट हो चुका है कंप्लीट। अब ये उनतीस सौ के ऊपर निकलने पर पोजीशन बनेगा, अभी नहीं बनेगा, अभी थोड़ा छोड़ देंगे इसको। स्ट्राइड्स फार्मा की बात करें, स्ट्राइड्स फार्मा 850 के ऊपर निकलेगा तो 900 के टारगेट मिलेंगे। ग्लेनमार्क फार्मा ने तीन परसेंट का मूवमेंट किया है, 660 का रेजिस्टेंस हो गया टारगेट डन, 660 के ऊपर निकलेगा 680 का टारगेट देगा। वोकट फार्मा अभी ये मूवमेंट करेगा, वोकट फार्मा पे नज़र रखिए, अप साइड में जाने के लिए कम से कम वोकट फार्मा को 670 को ब्रेक करना होगा, देन आपको 700 तक के टारगेट मिलेंगे। नीचे अगर ये 635 ब्रेक करता है, 638 भी ब्रेक करेगा, गिर जाएगा, 625 तक 20 तक आ सकता है, चांस बन सकता है। तो वोकट फार्मा पे भी नज़र रखें। तो दोस्तों ये था NIFTY के फार्मा, मेटल और आईटी पे मेरा अपना व्यू। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए RK trading mobile app को जरूर डाउनलोड करें और अपना फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।